वहीं झारखंड में कांग्रेस की एकमात्र सांसद गीता कोड़ा ने बीजेपी का दामन थाम लिया है। कांग्रेस से छोड़ने का उन्होंने कई कारण गिनाई है। उन्होंने कांग्रेस को एक परिवार की पार्टी बताया, जबकि कांग्रेस पार्टी तुष्टिकरण की पक्षधर है। बीजेपी में कई जो अच्छाइयाँ हैं, उन्होंने कहा। उनसे बात की हमारे सहयोगी राजेश कुमार ने। सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
कांग्रेस को त्याग कर गीता कोड़ा जी ने बीजेपी का दामन थामा है, लेकिन समय को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि कहीं चुनावी मौसम का ये निर्णय तो नहीं है।
ये चुनावी मौसम का निर्णय नहीं है, बल्कि जिस तरह से लगातार कांग्रेस ने उपेक्षा की है झारखंड की, झारखंड के लोगों की, देश का देश का भी उन्होंने उपेक्षा किया है। जो देश के आज मुद्दे हैं, जो देश का, देश की जो बात है, उसको कहीं ना कहीं दरकिनार करके जिस तरह से कांग्रेस पार्टी तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है, उनका सिर्फ एक ही मकसद हो गया है कि कांग्रेस यानी गांधी परिवार। तो ये कहीं ना कहीं हम लोगों को बहुत आहत हुआ। हम लोगों ने लगातार प्रदेश को लेकर के कई सारे विषय पार्टी के सामने रखे, लेकिन पार्टी ने कभी उस पर खुलकर अपनी बात नहीं रखी, ना ही उस पर निर्णय लिया। और यही कारण है कि आज हमने आदरणीय मोदी जी, जो आदरणीय मोदी जी की अगर हम बात करें तो वो ऐसे विषयों को भी वो छूते हैं, ऐसे विषयों पर भी काम करते हैं जिस पर किसी के, किसी को भी करने की हिम्मत नहीं होती, चाहे वो महिला आरक्षण की बात हो, चाहे वो ऐसे विकास के कार्य, छोटे से छोटे जगह को भी वो देखते हैं, छोटे से छोटे लोगों को भी वो पूछते हैं और उनके लिए कार्य करते हैं। तो ये हम लोगों के लिए बहुत बड़ी बात है, जिसको आज पूरा विश्व भी इसको मानता है मोदी जी के नेतृत्व को। तो हम लोग, हम, मुझे भी बहुत खुशी है कि मुझे भी एक भारतीय जनता पार्टी में रह करके मोदी जी के विजन को, उनके कार्यों को आगे बढ़ाने का एक छोटा सा अवसर प्राप्त हो।
ये सवाल तो पहले से ही चल रहा था कि आप आएँगे बीजेपी में, ये चर्चा बहुत आम थी, लेकिन इस समय आई हैं, वो भी अकेले आई हैं, क्योंकि आपके पति मुख्यमंत्री रह चुके हैं इस राज्य के। मधु कोड़ा जी क्यों नहीं बीजेपी में है? उनको भी साथ में पीछे से लाएँगे कि कई बार ऐसा होता है पत्नी आगे पति पीछे।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। सात जन्मों का वादा है तो भाई साथ साथ ही चलेंगे। चलिए,
तो ऐसे यानी मान लिया जाए कि वर्चुअली वो बीजेपी में आ गए हैं।
आप बेहतर अगर जवाब चाहते हैं तो आप कोड़ा जी से बात कर लीजिए। कई सारे विषय हैं। पिछले पाँच वर्षों में मुझे मोदी जी को, उनके कार्यों को, पार्टी के कार्यों को बहुत करीब से देखने का अवसर प्राप्त हुआ। विशेष रूप से सांसद होने के नाते बहुत करीब से हमने उनके कार्यों को, उनके निर्णयों को देखा है। तो ये कहीं ना कहीं हम लोगों को एक हिम्मत देता है महिला होने के नाते, जिस तरह से वो महिला सांसदों को हिम्मत देते हैं कि आप कर सकती हैं, आप देश के विकास में एक महत्वपूर्ण भागीदारी निभा सकती हैं। तो ये जिस तरह से जोश भरते हैं तो वो हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है। और विशेष रूप से आदरणीय मोदी जी ने अभी आदिवासी गौरव दिवस ये किया। तो ये हम जैसा आदिवासियों के लिए, ये हम लोगों के लिए और गर्व की बात है कि हमें भी रिकग्नाइज किया गया, आदिवासियों को पहचान मिली, आदिवासियों के लिए काम, काम कर रहे हैं, तो ये बड़ी बात है। और हर वर्ग के लिए काम कर रहे हैं, सिर्फ आदिवासी ही नहीं बल्कि।
कैमरामैन नीरज के साथ Rajesh Kumar, news eleven Bharat, Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकॉन। न्यूज़ 11 भारत, सच है तो दिखेगा।